मीडिया के सभी साथियों को इस्वी सम्वत 2024 की बहुत बहुत शुकामनाएं बहुत बहुत बधाई 2024 के आगाज हुआ है और 2024 की शुरुवात में भारतिय जनता पार्टी के माननिय राष्ट्रिय अध्यक्ष शुरी जगत प्रकाश नड़ा जी वो हिमाचल पदार रहे हैं हमारे लिए ये गौरव का विशे है कि भाजपा जो विश्व की सबसे बड़ी राजनितिक पार्टी है उस राजनितिक पार्टी के नेशनल प्रेजिजेंट हिमाचल प्रदेश जैसे छोटे राज्य से आते हैं और इससे भी ज़्यादा और बड़ी बात है कि हाल ही में चत्तिसगर्ड, मद्यपरदेश और राजस्थान तीन राज्यों के चुनाव में प्रचंड जीत हासिल करने के बाद शिमला में पहली बार मानने नड़ा जी का आगमन हो रहा है यह बताते हुए मुझे हर शोता है आपके माध्यम से हिमाचल वाशियों को शिमला संसदियक शेत्र के भाई बेहनों नड़ा जी का प्रवास पांच तारीख को होगा प्राता नौ बजे सोलन आगमन का समय है सोलन की माल रोड के उपर सोलन शिर्म और जिला के भाई बेहन उनका अभिनंदन करेंगे और इस बात की बधाई देंगे के उनकी अध्यक्ष्ता में शिरी नरेंद्र भाई मोदी के नेत्रेतों में और होम मनिस्टर शिरी अमित भाई शाह के मार्क दर्शन में यह तीन राज्यों की जो प्रचंड जीत है जो लैंड स्लाइड विक्ट्री है उसके लिए माननी नड़्डा जी का अभिनंदन ऐसा कारिक्टरम संपन होगा उसके बाद शिमला आएंगे पीटर हॉफ में शिमला जीला के भाई बैन उनसे मिलेंगे उनका अभिनंदन करेंगे और उसके बाद हमारे कोर ग्रूप के साथ उनका इंट्रेक्शन होगा उनका मार्ग दर्शन भारतिय जनता पार्टी के प्रदेश के कोर ग्रूप को मिलेगा इस प्रकार ये रात्री ठहराव यहां रहेगा अगले दिन चंडीगर में उनके कारिक्रम में ये जो देड़ दिन का उनका प्रवास है ये जहां हिमाचल प्रदेश भारतिय जनता पार्टी में एक नई उर्जा का संचार करेगा वहीं हिमाचल वासियों को पर्टिकुलरली शिमला सोलन सिर्मौर वासियों को ये अवसर मिलेगा कि वो भाजपा के माननी राष्ट्रिय ध्यक्ष अपने हरदिल अजीज नेता जीत के बाद पहली बार आ रहे हैं उनका आविनंदन कर सकेंगे ये एक अत्यंत महत्वण विशे जो मैं आपके माध्यम से और जन्मानस के ध्यान में लाना चाहता हूँ ये जो तीन राज्यों की जीत है ये कोई छोटी जीत नहीं है कॉंग्रेस पार्टी बहुत क्लेम कर रहे हैं चतिस गड़ हमारा है चतिस गड़ के अंदर हम दो त्याई सीटें लेकर के जीतने वाले हैं पुरो मुख्यमंत्री बागेल साथ वो हिमाचल आए दोजार बाइस के चुनाओं में उन्होंने बहुत कुछ यहां बोला उन्होंने बोला जैसा सुंदर चतिस गड़ चल रहा है वैसा अच्छा हम हिमाचल को चलाएंगे जितनी गरंटियां बोले हम वहाँ पर दे रहे हैं वो गरंटियां हम यहां भी पूरी करेंगे चतिस गड़ की जनता ने उनकी गरंटियों को फेल कर दिया और जो कुछ उन्होंने और यहां पर आकर के विभिन तरह से लोगों को बरगलाने का काम किया चतिस गड़ की जनता ने और उनको भी किनारे बिठाने का काम किया भारतिय जनता पार्टी दो तिहाई बहुमत के साथ तीन चुथाई बहुमत के साथ मुआ सत्ता में आई मद्य परदेश के अंदर जहां 18 साल से भारतिय जनता पार्टी का साशन था वहाँ पर पांचमी बार भारतिय जनता पार्टी ने अपनी सरकार बनाई और दो तिहाई बहुमत के साथ लैंड स्लाइड विक्ट्री के साथ बनाई जबकि कॉंग्रेस पार्टी का ये कहना था राजस्थान, मध्यपरदेश और चतिसगर तीनों राज्य इस बार कॉंग्रेस को मिलने वाद रहे हैं दस साल माननिय परदानमंत्री नरेंद्र मोधी जी के दस साल के कारेकाल के बाद उनका जो तिलिस्म है उनका जो आकर्शन है वो लगातार बढ़ रहा है जबकि वह तिलिस्म तूटता है आमतोर पर और भारत की जनता ने उनको पूरी तरह से हर्दय समराट के रूप में अपने नेता के रूप में सुईकार किया है ये बात और पूरे भारत की जनता ने हर्दय से सुईकार किया